हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, दीपावली का पावन पर्व मां लक्ष्मी की विशेष पूजा के लिए होती है। हम हर संभव प्रयास करते हैं मां लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए ताकि वो हमारे घर पर निवेश कर सकें। ऐसे में दीपावली हो या फिर Dhanteras, ये एक चीज आपसे कोई कितना भी मांगे उन्हें मना कर देना है। आइए जानते हैं आपको ऐसी कौन सी चीज है जो कि Dhanteras और दिवाली पर अगर आप किसी को देते हो तो आप सदैव के लिए गरीब बने रहते हो। मां लक्ष्मी आपसे रूठ कर चली जाती हैं और फिर कभी आपके घर वापस नहीं लौटती। ऐसे में आपको सावधान रहना है और इस एक चीज को कोई नाक भी रगड़े फिर भी आपको नहीं देना चाहिए। मित्रों, दीपावली का त्यौहार बस अब से कुछ दिन बाद आने ही वाला है। दिवाली से ठीक पहले Dhanteras की पूजा की जाती है और इस साल Dhanteras 25 अक्टूबर को है। Dhanteras पर नए-नए सामान खरीदने के लिए हम पहले से ही तैयारी करते हैं। इस दिन पूजा का विशेष महत्व भी होता है। इस साल Dhanteras 25 अक्टूबर को है। Dhanteras को धन्यात्री धन्वंतरी देवी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन धन और आरोग्य के लिए भगवान धन्वंतरी पूजे जाते हैं। इस दिन कुबेर की भी पूजा की जाती है। आपको बताना चाहेंगे कि इस दिन भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ था, जो कि समुद्र मंथन के दौरान अपने साथ अमृत और कलश आयुर्वेद लेकर प्रकट हुए थे। यही वजह है कि भगवान धन्वंतरी को औषधि का जनक भी कहा जाता है। धन्वंतरी के दिन जो है आप Dhanteras के दिन माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए सोने चांदी के बर्तन खरीदना भी शुभ माना जाता है। आपको बता दें कि आप Dhanteras हो या दिवाली, इस समय आप किसी को भी झाड़ू मत दीजिएगा। झाड़ू आपकी मां लक्ष्मी की विशेष कृपा पाने के लिए Dhanteras के दिन ही खरीदी जाती है। ऐसे में अगर आप Dhanteras या दिवाली के दिन किसी को भूल से भी झाड़ू दे देते हो तो मां लक्ष्मी चाहे आप कितना भी मना लो, कितना भी आप पूजा पाठ कर लो, मां लक्ष्मी आपके घर कभी नहीं आएंगी। क्योंकि मां लक्ष्मी विशेष रूप से आपको बताना चाहेंगे कि Dhanteras के दिन झाड़ू खरीदने से मां लक्ष्मी की विशेष कृपा आप पर होती है। ऐसे में अगर आप इसे किसी और को दे देते हो तो धन की देवी मां लक्ष्मी आपसे रूठ कर कहीं और चली जाती हैं। इसलिए आप भूल कर भी Dhanteras के दिन इन्हें ना दें। मित्रों, कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें।